इनिमल एंड प्लान टीशूस जिसमें सबसे बहले डिसक्स करेंगे एनिमल टीशूस को तो अगर हम टीशूस की बात करें तो सिमिलली अगर बात करें टीशूस की तो टीशूस जो हैं यह मिलकर बने होते हैं सेल से जिरिए different cells, similar cells जो हैं वो मिलते हैं, combine होते हैं और एक tissue को बनाते हैं जो कि similar function परफॉर्म करता है अब tissue हैं उनके different kind हैं, animal tissues अलग हैं, plant tissues अलग हैं अब अगर हम बात करें animal tissues की तो उसमें सबसे पहले हम discuss करते हैं epithelial tissues को अब basically अगर हम epithelial tissues की बात करें तो इस तरह के tissues हैं जो हमारे body के internal organs जो हैं इन में mostly पाए जाते हैं कुछ glands अगरे में पाए जाते हैं, इनका भी basically role यही होता है कि relaxation करवाते हैं, contraction भी करवाते हैं और साथ में अगर हम इनकी बात करें तो secretions में भी इनका role होता है यानि movement करवाते हैं, secret करवाते हैं, different substances को तो इसलिए हम बात करें, epithelial tissues की तो इसकी आगे से further five categories आती है जिसमें first category है, इसकी squamous epithelial squamous epithelial tissues यह इसकी first type है, अब squamous epithelial tissues, basically अगर हम इसकी बात करें तो squamous epithelial tissues जो हैं, यह हमारे single layer होती है, single layer of flat cells यानि flat cells की single layer होती है, like इस तरह से, यानि इस तरह से single layer होती है, flat cells की तो यह इनकी एक खास बात है, यह flat cells की single layer पे मुश्मिल होती है इनमें कोई double layer या multiple layers नहीं होती है अब अगर हम इनकी presence की बात करें, तो यह कहां कहां मुझूद होते हैं like हमारे lungs में मुझूद होते हैं, इसी तरह हमारे heart में मुझूद होते हैं different different organs में यह पाए जाते हैं, lungs और इसी तरह हमारी blood vessels, heart वगरा में यह मुझूद होते हैं अब next type जो है वो इसकी वो आती है मरे पास cuboidal epithelial, cuboidal epithelial, अगर हम इनकी बात करें cuboidal epithelial की तो यह भी single layer होती है पर इसमें flat cells नहीं होते हैं, इसमें cube shaped cells होते हैं, जिनका structure एक cube तरह का होता है, cube cube एक ऐसी चीज़ को बोते हैं, जिसके six corners, six sides हों, तो यह ऐसे cells होते हैं, जिनमें cube shaped, जो के cube shaped होते हैं, और इनकी भी single layer होती है, इस तरह से यह जिनि इस तरह से ही cube shaped cells होते हैं, अब अगर इनकी बात करें तो यह cube shaped cells कहा और पाय जाते हैं, बैसिकलि अगर हम cube shaped cells की बात करें, तो यह हमारे mostly, लाइक जैसे हम बात करते हैं, glands वगरा में, वहाँ पे यह पाय जाते हैं, और हमारे जो alimentary kenals वगरा यह जानि इनमें यह सिक्रीशन का गाम करते हैं, सिक्रीट करते हैं सबस्रांसिस को, इससे अगर हम ठर्ट की बात करें, कलम्नर अपिथीलियम, तो ये भी एक कैटेगरी है, अपिथीलियम की बात करें, तो बैसिकलिए ये इलोंगेट होते हैं, ये थोड़े लाज़ सेल्स होते हैं, ये सेल्स हैं, ये हमारे पाए जाते हैं, हमारे कुछ सर्टेन ग्लैंड्स में, ठीक है, इसी तरह ये पाए जाते हैं, हमारे अलिमेंटरी कनाल्स वगरा में, जो मारे स्टमक के साथ अटायज होती हैं, अलिमेंटरी कनाल्स उनके इंदर पाए जाते हैं, और सर्टेन ग्लैंड्स में, जहां पर ये सिक्रीशन का काम करते हैं, इसी तरह अगर हम बात करें next तो हमारे पास आते हैं ciliated ciliated columnar epithelial अब अगर हम इनकी बात करें तो ये भी elongated cells होते हैं जिस तरह columnar epithelial elongated cells हैं इस तरह ये भी elongated cells होते हैं बट इन में एक modified form यह होती है कि इन में cilia होते हैं cilia जो होते हैं basically ये move करते हैं अब आप एंड डाउन मूव करते हैं अब इस तरह के जैल्स हैं यह पाजाते हैं ट्रैक्या बाइब को बोलते हैं इसी तरह यह मारे ब्रॉंकाई वगारा में यहां पर यह पर प्रॉपयल्स करते हैं मुकस को भी बनाते हैं मुकस जाई एक बैसिकली स्लीमी अनकारे एक ऑर बहुत ही यानि के डाइल्यूट जैक होता है, जो कि चीजों को, जैने करता है। इस तरह अगर आगर हम next बात करें तो मारे पास आता है stratified squamous epithelial stratified squamous epithelial पर मुछ मिल होता है, multiple layers होती है फ्लैट सेल्स की, यैनि इस तरह से इस तरह से multiple layers होती है flat cells की कुछ ऐसे tissues हैं जैसे पीछे बात की वो single layer पर मुश्मिल होते हैं जबके जो stratified squamous epithelial tissues हैं यह multiple layers होती है flat cells की और इस तरह के cells हैं यह mostly exist करते हैं हमारे isophagus अगरा में isophagus जो यह फूड की जो tube होती है उसको बोलते हैं जहां से food enter होती है into the stomach इस तरह यह mouth वगरा में पाई जाते हैं और mostly यह skin वगरा में भी होते हैं और skin में इस तरह पाई जाते हैं क्योंकि यह role play करते हैं protection का जो हमारी skin को damage होने से बचाते हैं protection परवाइड करते हैं तो यह सारा का सारा role यह होता है epithelial tissues का जो के mostly अमारे glands और organs दोगरा में exist करते हैं okay thanks